वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जनरल नॉलेज से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर, जो कि झारखंड पुलिस एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, झारखंड में कोल विद्रोह कब हुआ था? दोस्तों जो कोल विद्रोह हुआ था झारखंड में वह कब हुआ था? तो यह याद रखिएगा 1820 में कोल विद्रोह हुआ था झारखंड में। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा 1820। दोस्तों अगर आप लोगों को इस वीडियो में एक भी क्वेश्चन का सही सही उत्तर पता होगा तो सबसे पहले कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, पलामू का चेरो राज्य कब स्थापित किया गया? दोस्तों जो पलामू का जो चेरो राज्य स्थापित किया गया वह कब किया गया? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा 1572 में, यानी 1572 में किया गया। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, झारखंड के राजमहल क्षेत्र पर कंपनी का अधिकार कब हुआ? दोस्तों जो झारखंड में राजमहल क्षेत्र नाम का एक क्षेत्र है उस पर जो कंपनी का अधिकार हुआ वह कब हुआ? तो यह हो गया 1741। ऑप्शन डी 1741 करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड के किस क्षेत्र में चुआर विद्रोह हुआ था? दोस्तों जो चुआर विद्रोह हुआ था झारखंड में वह कौन से क्षेत्र में हुआ था या फिर कौन से नगर में हुआ था? तो यह हो जाएगा पंचेत में हुआ था। पंचेत विद्रोह हुआ था, तो ऑप्शन है पंचेत में करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में चेरो विद्रोह कब हुआ था? दोस्तों कब हुआ था चेरो विद्रोह? तो यह हो जाएगा 1770 से लेकर 1771 तक हुआ था। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड की किस जनजाति में एक पत्नी विवाह प्रचलित है? कौन से जनजाति में जो कि एक पत्नी विवाह प्रचलित है झारखंड में? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उरांव जाति में प्रचलित है। तो ऑप्शन ए उरांव जाति करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड की किस जनजाति का प्रधान देवता सिंहबोंगा है? दोस्तों कौन से जाति का जो प्रधान देवता है वह सिंहबोंगा कहलाता है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मुंडा जाति का जो कि देवता है वह सिंहबोंगा कहलाता है। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड में चुआर विद्रोह किस स्थान पर हुआ था? दोस्तों जो झारखंड में चुआर विद्रोह हुआ था वो कौन से स्थान पर हुआ था? तो यह हो जाएगा सिंहभूम में हुआ था। तो Singhbhum option C correct answer हो जाएगा सिंहभूम। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे, और इस वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, झारखंड में आदिवासी सभा का गठन कब हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में आदिवासी सभा का गठन हुआ था तो यह हो जाएगा 1938 में। तो ऑप्शन बी 1938 करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में जवाहर दिवस कहाँ पर मनाया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जवाहर दिवस झारखंड में मनाया जाता है वह कहाँ पर मनाया जाता है? तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रांची में मनाया जाता है। तो option B Ranchi correct answer हो जाएगा दोस्तों।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? दोस्तों जो झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्ग है उनकी कुल लंबाई कितनी है दोस्तों? तो यह करेक्ट हो जाएगा 9 से 60 किलोमीटर है। तो ऑप्शन है 9 से 60 करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी 960 किलोमीटर। याद रखिएगा आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मुगल सम्राट अकबर ने मान सिंह को सूबेदार बनाकर किस वर्ष झारखंड भेजा था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। मान सिंह ने जो सूबेदार बनाकर भेजा था झारखंड में, वह किसे भेजा था, किस वर्ष भेजा था दोस्तों? तो यह हो जाएगा 1589 में भेजा था। तो option B 1589 correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस वर्ष मानसिंह बिहार का गवर्नर जनरल बनकर आया था? दोस्तों बिहार का गवर्नर जनरल बनकर आया था मानसिंह, वह किस वर्ष आया था? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर 1589 में बनकर आया था। तो ऑप्शन सी 1589 करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस काल में झारखंड राज्य को कुकरा नाम से जाना जाता था? कौन से काल में दोस्तों झारखंड को कुकरा नाम से भी जाना जाता था? बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यह मुगल काल में जाना जाता था। तो ऑप्शन बी मुगल काल करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है ये। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? कब हुई थी दोस्तों स्वर्ण रेखा नदी परियोजना की शुरुआत? तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। तो यह हो जाएगा 1982 से 83 के बीच में हुआ था। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा 1982 से 83, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड में कौन सा परमाणु खनिज पाया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में परमाणु खनिज पाया जाता है, वह कौन सा पाया जाता है? तो यह हो जाएगा थोरियम पाया जाता है। तो thorium option B correct answer हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, तरस उत्पादन में झारखंड का देश कौन सा स्थान पर है? दोस्तों जो तरस उत्पादन में जो झारखंड है वह कौन से स्थान पर है दोस्तों? तो यह करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पहला स्थान पर है। तो ऑप्शन ए पहला स्थान करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, देश के कुल संचित भंडार में झारखंड में कोयला के भंडार का प्रतिशत कितना है? कोयले का भंडार का प्रतिशत कितना है दोस्तों झारखंड में? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा 36% है। तो ऑप्शन है 36% करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सन अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह सर्वप्रथम किस जिले से शुरू हुआ था? कौन से जिले से झारखंड में कौन से जिले से शुरू हुआ था? तो यह हो जाएगा देवघर जिले से शुरू हुआ था। तो ऑप्शन ए देवघर जिले से शुरू हुआ था, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टाना भगत आंदोलन की शुरुआत किसने की? दोस्तों जो टाना भगत आंदोलन की शुरुआत की वह किसने की? तो यह हो जाएगा जतरा उरांव ने शुरू किया। जतरा उरांव करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस मगध सम्राट ने इटखोरी में बौद्ध स्थलों का निर्माण करवाया था? इटखोरी में बौद्ध स्थलों का निर्माण कराया था, वह कौन से सम्राट ने किया था? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा भगवान बौद्ध ने करवाया था। तो ऑप्शन ए भगवान बौद्ध ने करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड के किस जिले में घना वनावरण वाला जिला है? कौन से जिले में घना वनावरण वाला जिला है दोस्तों? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चतरा जिला है। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टाना भगत किस वर्ष अपनी मांग गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस के मंच से उठाने के लिए राजी हुए थे? किस वर्ष दोस्तों? यह हो जाएगा 1914 में, यानी 1914 में। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा 1914। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड राज्य की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। झारखंड राज्य की सबसे प्रदूषित नदी तो यह हो जाएगा दामोदर नदी, झारखंड राज्य की सबसे प्रदूषित नदी है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा दामोदर नदी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हर्षवर्धन 606 से 47 ईस्वी के विस्तृत साम्राज्य में कौन सा छोटा राज्य शामिल था? कौन सा छोटा राज्य शामिल था? 606 से लेकर 47 तक, सैंतालीस तक, तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी काजलंग। याद रखिएगा काजागल, याद रखिए काजागल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में कितने प्रतिशत खनिज भंडार संचित है? कितने प्रतिशत खनिज भंडार संचित है झारखंड में? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 73% खनिज भंडार संचित है झारखंड में। तो ऑप्शन ए याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, केंद्रीय सरकार ने किस तिथि से झारखंड राज्य में लिए अनुसू अधिसूचना, याद रखिएगा अधिसूचना जारी किया, किस सन से किस तिथि से दोस्तों? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 5 नवंबर 2000 से शुरू किया है। तो ऑप्शन डी 5 नवंबर 2000 करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राजा जय सिंह जिन्होंने खुद को तीनवीं सदी के झारखंड का शासक घोषित कर दिया था, वे किस राज्य के थे? कौन से राज्य के थे दोस्तों? यह यह हो जाएगा उड़ीसा राज्य के थे। तो ऑप्शन सी उड़ीसा राज्य करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित झारखंड के प्रथम आदिवासी का क्या नाम था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें वेरी वेरी आई लगा लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पद्मश्री सम्मान से सम्मानित पहला झारखंड आदिवासी का नाम क्या था? तो हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा जुएल लकड़ा, जो कि पहला पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था झारखंड में। तो याद रखिएगा ऑप्शन बी बहुत ही महत्वपूर्ण है इस बार के लिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उड़ीसा के किस शासक ने झारखंड के कुछ भाग पर कब्जा कर कुछ वर्षों के लिए अपना शासन स्थापित किया था? किस शासक ने दोस्तों? यह हो जाएगा करेक्ट आंसर कपिलेंद्र, कपिलेंद्र गजपति ने। तो याद रखिएगा कपिलेंद्र गजपति करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, मसाले की खेती झारखंड के किस जिले में सबसे ज़्यादा की जाती है? कौन से ज़िले में जो कि मसाले की खेती सबसे ज़्यादा की जाती है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पलामू में सबसे ज़्यादा मसाले की खेती की जाती है। तो याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड का पहला मुख्यमंत्री कौन था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो यह हो जाएगा बाबूलाल मरांडी झारखंड का पहला मुख्यमंत्री था। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों जो उत्तरी का छोटा नागपुर का जो प्रमंडल का मुख्यालय है वह कहाँ है? तो यह हो जाएगा हजारीबाग में। तो option B Hazaribagh correct answer हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में पाई जाने वाली कौन सी मिट्टी कृषि के दृष्टिकोण से अच्छी नहीं है? कृषि के दृष्टिकोण से अच्छी नहीं है कौन सी मिट्टी? तो यह हो जाएगा लेटेराइट मिट्टी। Laterite option B sorry option C हो जाएगा लेटेराइट मिट्टी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में किस क्रम की चट्टानों का अभाव है? कौन से क्रम के चट्टानों का अभाव है झारखंड में? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा कटप्पा क्रम। कटप्पा क्रम का ऑप्शन ए कटप्पा क्रम करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दिसंबर 2004 से जुलाई 2009 तक झारखंड में सबसे लंबे समय तक तक पद पर बने रहने वाले राज्यपाल कौन है? कौन है दोस्तों सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले राज्यपाल? तो हो जाएगा सैयद सितवे सॉरी सैयद सिब्ते राजी, यानी सैयद सिब्ते राजी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दीवानी कानून संहिता किस वर्ष लागू किया गया? दोस्तों जो दीवानी कानून संहिता लागू किया गया वह किस वर्ष लागू किया गया? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा 1859 में लागू किया गया। तो ऑप्शन है 1859 करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जाति के व्यक्ति निवास करते हैं? अनुसूचित जनजाति के दो सबसे ज़्यादा व्यक्ति निवास करते हुए कौन से जिले में करते हैं? तो यह करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पलामू जिले में सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति व्यक्ति निवास करते हैं। तो याद रखिएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष बिहार प्रांत को बंगाल से अलग किया गया? बिहार को किस वर्ष बंगाल से अलग किया गया? इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो यह हो जाएगा 1912 में किया गया। तो ऑप्शन सी 1912 करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड में निजी क्षेत्र में पहला लौह इस्पात उद्योग कहाँ स्थापित किया गया? दोस्तों जो झारखंड के निजी, याद रखिएगा निजी क्षेत्र में सबसे पहला लौह इस्पात उद्योग स्थापित किया गया वह जमशेदपुर में किया गया। तो option B Jamshedpur correct answer हो जाएगा दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में अबरख की खान कहाँ पाई जाती है? अबरख दोस्तों याद रखिएगा झारखंड में कहाँ पाई जाती है? तो यह हो जाएगा कोडरमा में पाई जाती है। तो option D Koderma correct answer हो जाएगा, ऑप्शन डी याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट हो सकता है ये। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Jharkhand tourist home stay scheme की शुरुआत कब की गई? दोस्तों जो झारखंड में टूरिस्ट होम स्टे स्कीम की शुरुआत की गई वह 2009 में शुरुआत की गई। तो ऑप्शन बी 2009 करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में पहली जनगणना किस वर्ष हुई थी? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, इस बार एग्जाम में आएंगे जरूर। झारखंड में पहली जनगणना किस वर्ष हुई थी? तो यह हो जाएगा 1872 में। तो ऑप्शन सी 1872 करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, गौतम बुद्ध अभ्यारण्य किस जिले में है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। गौतम बुद्ध अभ्यारण्य है वह कौन से जिले में है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोडरमा जिले में गौतम बुद्ध अभ्यारण्य है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए, याद रखिएगा आप लोग इसे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बिरसा भगवान जैविक उद्यान कहाँ है? दोस्तों जो बिरसा भगवान जैविक उद्यान है वह कहाँ है? तो यह हो जाएगा रांची में है। तो option D Ranchi correct answer हो जाएगा, इस बार के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, किस वृक्ष को पर्णपाती यानी पतझड़ वनों का राजा कहा जाता है? कौन से वृक्ष को दोस्तों? तो यह साल वृक्ष को कहा जाता है। तो ऑप्शन ए साल वृक्ष कहा जाता है, और याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का अंग्रेजों के विरुद्ध प्रथम जनजातीय विद्रोह कौन सा था? प्रथम अंग्रेजों के विरुद्ध जो झारखंड का जनजातीय विरोध था वह विद्रोह कौन सा विद्रोह था दोस्तों? तो हो जाएगा ढाल विद्रोह। ऑप्शन सी ढाल विद्रोह करेक्ट आंसर हो जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड में विधानसभा 2014 में राज्यपाल द्वारा मनोनीत, मनोनीत याद रखिएगा मनोनीत एंग्लो इंडियन सदस्य का नाम क्या है? एंग्लो इंडियन सदस्य का नाम क्या है 2014 के विधानसभा के हिसाब से? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा ग्लेन जेफ, ग्लेन जोसेफ गोल्डस्टोन, याद रखिएगा ग्लेन जोसेफ गोल्डस्टोन, याद रखिएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पहाड़ियों विद्रोह में कहाँ की रानी ने सहयोग दिया? दोस्तों जो पहाड़िया विद्रोह हुआ था उसमें कहाँ की रानी ने सहयोग दिया? तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्या महेशपुर की रानी ने सहयोग दिया। तो option B Maheshpur correct answer हो जाएगा, महेशपुर की रानी।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा फल अमृत फल कहलाता है? कौन सा फल है जो अमृत फल कहलाता है दोस्तों? तो यह आम एक अमृत फल कहलाता है, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चेरो विद्रोह कब हुआ था? चेरो विद्रोह हुआ था तो यह हुआ था 1800 से लेकर 1819 के बीच में, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, छोटा नागपुर, छोटा नागपुर काश्तकारी, काश्तकारी अधिनियम कब पारित किया गया? दोस्तों छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम पारित किया गया, वह कब किया गया? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 11 नवंबर 1909, यानी 11 नवंबर 1908 को यह छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम पारित किया गया। तो ऑप्शन सी याद रखिएगा, इस बार के लिए एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में चुआर विद्रोह कहाँ हुआ था? कहाँ हुआ था दोस्तों झारखंड में चुआर विद्रोह? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों बीरभूम में हुआ था। Option B Birbhum correct answer हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, चेरो विद्रोह के नेतृत्वकर्ता भेखन सिंह को किस वर्ष फांसी दी गई? कौन से वर्ष फांसी दी गई दोस्तों? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर 1802 में, यानी 1802 में दी गई, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र शांति पदक से सम्मानित होने वाले झारखंड के पर, प्रमुख छायाकार कवि का नाम क्या है? प्रमुख छायाकार कवि कौन थे जो सम्मानित हुए थे संयुक्त राष्ट्र शांति पदक से? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा Sachin da, option B Sachin da correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पलामू परगन को नीलाम करने के पश्चात अंग्रेजों ने इसके शासन की जिम्मेदारी किस राजा को दी थी? कौन से राजा को दी थी दोस्तों अंग्रेजों ने? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर घनश्याम सिंह को दिया था, तो option B Ghanshyam Singh correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड को भारत के कला क्षेत्र में महत्वपूर्ण स्थान दिलाने वाले कलाकार हरेन ठाकुर किस कला से संबंधित थे? कौन से कला से संबंधित थे हरेन ठाकुर दोस्तों? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चित्रकला से संबंधित थे, तो ऑप्शन सी चित्रकला करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारदेव के राजा घनश्याम सिंह एवं ब्रिटिश कंपनी के विरुद्ध 1817 ईस्वी में किस जनजाति ने विद्रोह किया था? कौन से जनजाति ने 1817 में विद्रोह किया था? तो यह करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चेरो जनजाति ने विद्रोह किया था, तो option A Chero correct answer हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, छोटा नागपुर के हो लोगों ने, दोस्तों याद रखिएगा हो लोगों ने किस वर्ष जबरदस्त विद्रोह किया था? कौन से वर्ष जबरदस्त विद्रोह किया था? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा 1820 से 21 के बीच में जबरदस्त विद्रोह किया था, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हो विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? दोस्तों जो हो विद्रोह हुआ था वह कौन से क्षेत्र में हुआ था झारखंड के? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिंहभूम में हुआ था, तो option B Singhbhum correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय कथक नृत्यांगना उल्का सिंह का संबंध किस राज्य से? उल, उल्का सिंह का संबंध है वह कौन से राज्य से है दोस्तों? तो यह हो जाएगा ऑप्शन बी झारखंड राज्य से संबंध है उल्का सिंह का, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, एग्जाम में आ सकते हैं, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के प्रथम मुख्य सचिव का नाम क्या था? प्रथम मुख्य सचिव दोस्तों झारखंड का क्या हो जाएगा विजय शंकर दुबे झारखंड के प्रथम मुख्य सचिव थे, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन थी? झारखंड राज्य के महिला आयोग की जो प्रथम अध्यक्ष थी वह कौन थी? तो यह हो जाएगा लक्ष्मी सिंह, तो option B Lakshmi Singh correct answer हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अशोक चक्र से सम्मानित झारखंड के प्रथम पुलिस अधिकारी का नाम क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण दोस्तों इस बार एग्जाम के लिए, अशोक चक्र से सम्मानित झारखंड के प्रथम पुलिस अधिकारी का नाम क्या है? तो यह हो जाएगा रणधीर शर्मा, रणधीर वर्मा हो जाएगा, याद रखिएगा ऑप्शन है रणधीर वर्मा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हरि बाबा आंदोलन 1931 के प्रणेता का मूल नाम क्या था? दोस्तों जो हरि बाबा आंदोलन के 1931 के जो प्रणेता का जो मूल नाम था वह था तो दुका हो था, ऑप्शन बी दुका हो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, डोरडा डोरडा सैनिक विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? डोरडा सैनिक विद्रोह का जो विद्रोह का नेतृत्व किया था वह किसने किया था? क्या हो जाएगा गणपत राय ने किया था, तो option C Ganpat Rai correct answer हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, बेदिया जनजाति में विजातीय, दोस्तों जो बेदिया जनजाति में विजातीय विवाह को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है दोस्तों? क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा ठुकुर ठेनी कहा जाता है, ठुकुर ठेनी, ऑप्शन डी ठुकुर ठेनी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का प्रथम बिजली घर किस स्थान पर स्थापित किया गया? प्रथम बिजली घर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वी वी आई होगा, वेरी वेरी आई, तो यह हो जाएगा तिलैया में किया गया प्रथम विद्युत घर स्थापित, तो option B Tilaiya correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली झारखंड की पहली महिला का नाम क्या है? झारखंड की पहली महिला दोस्तों माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली, तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा हेमलता अग्रवाल, तो option C Hemlata Agarwal correct answer हो जाएगा दोस्तों।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, परमवीर चक्र से सम्मानित अल्बर्ट एक्का किस ब्रिगेड से संबंधित है? किस ब्रिगेड से संबंधित है दोस्तों? तो यह हो जाएगा correct answer brigade of the guards. याद रखिएगा ऑप्शन है ब्रिगेड्स ऑफ the guards से संबंधित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बिहार के मुगल सूबेदार इतिहा इतिकाद इतिकाद खा, याद रखिएगा नाम मुगल सूबेदार इतिकाद खा ने पलामू के चेरोवंशी चो चेरोवंशी शासक प्रताप राय के विरुद्ध आक्रमण और संधि कब की? आक्रमण और संधि कब की दोस्तों? हो, यह हो जाएगा करेक्ट आंसर 1643 से 44 के बीच में। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा 1643 से 44 के बीच में। अगला दोस्तों, दक्षिण पश्चिम सीमांत एजेंसी के प्रथम एजेंट कौन थे? दोस्तों जो दक्षिण और पश्चिम सीमांत एजेंसी के जो प्रथम एजेंट थे वह कौन थे? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा कैप्टन बिल किशन। याद रखिएगा captain Bill Kishan correct answer हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, भारत का तांबा लगाने का सबसे बड़ा कारखाना झारखंड के किस स्थान पर है? भारत का तांबा लगाने का सबसे बड़ा कारखाना झारखंड में कौन से स्थान पर है? तो यह हो जाएगा घाटशिला में। तो option C Ghatshila correct answer हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भूमिज विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? किसने किया था दोस्तों जो भूमिज विद्रोह का नेतृत्व? तो हो जाएगा गंगा नारायण सिंह ने भूमिज विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो option A Ganga Narayan correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 1660 ईस्वी में बिहार के किस मुगल सूबेदार ने पलामू किले पर आक्रमण कर उसे जीता था? कौन सूबेदार ने जीता था? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर दाऊद खां ने जीता था। तो option B Daud Khan correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड विधानसभा में सॉरी के विपक्ष के प्रथम नेता का नाम बताइए। झारखंड विधानसभा के जो विपक्ष के प्रथम नेता थे उनका नाम क्या था दोस्तों? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा स्टीफन मरांडी था। स्टीफन मरांडी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड की प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री का नाम बताइए। क्या है था दोस्तों झारखंड की प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री का नाम? क्या हो जाएगा Joba Manjhi. Joba Manjhi option C Joba Manjhi correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मदन मोहन मंदिर के नाम से किस मंदिर को जाना जाता है? मदन मोहन मंदिर के नाम से कौन से मंदिर को जाना जाता है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा बोराया मंदिर को जाना जाता है। तो ऑप्शन है बोराया मंदिर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, झारखंड के प्रथम मुख्य न्यायाधीश का नाम क्या था? झारखंड के प्रथम मुख्य न्यायाधीश का नाम क्या था दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो यह हो जाएगा Vinod Kumar Gupta. Option B Vinod Kumar Gupta correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कुंवर जनजाति में बुद्ध मूल्य को क्या कहा जाता है? बुद्ध मूल्य को क्या कहा जाता है कुंवर जनजाति में? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा सुखदाम कहा जाता है। Option C Sukdam correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के प्रथम पुलिस महानिदेशक का नाम क्या था? झारखंड के प्रथम पुलिस महानिदेशक का नाम क्या था दोस्तों? तो यह हो जाएगा correct answer Shivaji Mahan Kaire. Option B Shivaji Mahan Kaire correct answer option B हो जाएगा। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। अगला है, चुटिया मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, चुटिया मंदिर का निर्माण करवाया था तो किसने करवाया था? तो यह करेक्ट आंसर राजा रघुनाथ सिंह ने करवाया था। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा राज, राजा रघुनाथ सिंह। अगला क्वेश्चन है, भूमिज विद्रोह कहाँ हुआ था? कहाँ हुआ था दोस्तों? तो यह हो जाएगा सिंहभूम और मानभूम में हुआ था। तो ऑप्शन है सिंहभूम मानभूम करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भूमिज विद्रोह का नायक गंगा नारायण सिंह किसका पुत्र था? बहुत ही महत्वपूर्ण है, गंगा नारायण सिंह है, था वह किसका पुत्र था? यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लक्ष्मण सिंह का पुत्र था गंगा नारायण। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गोंड जनजाति द्वारा की जाने वाली स्थानांतरित कृषि को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है दोस्तों? तो यह कहा जाता है झूम खेती कहा जाता है। तो झूम कृषि कहा जाता है। ऑप्शन है झूम कृषि करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, करमाली जनजाति किस नदी को पवित्र नदी मानते हैं? दोस्तों जो करमाली जनजाति है वह कौन से नदी को पवित्र नदी मानते हैं? क्या हो जाएगा दामोदर नदी को पवित्र नदी मानते हैं। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस क्षेत्र को खनिज भंडार कहा जाता है? कौन से क्षेत्र को खनिज भंडार कहा जाता है झारखंड के? तो यह हो जाएगा correct answer option D Damodar घाटी को खनिज भंडार कहा जाता है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य की पूरब से पश्चिम की ओर लंबाई कितनी है? पूरब से पश्चिम की ओर लंबाई कितनी है झारखंड राज्य की? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा चार सौ तिरसठ किलोमीटर है। तो ऑप्शन ए चार सौ यानी फोर हंड्रेड सिक्सटी थ्री किलोमीटर है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड राज्य का उत्तर से दक्षिण विस्तार कितनी, कितना है दोस्तों? द-, उत्तर से दक्षिण की ओर जो विस्तार है वह कितना है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री एट्टी किलोमीटर है। तो ऑप्शन सी तीन सौ अस्सी किलोमीटर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? पूरे झारखंड का जो क्षेत्रफल है वह पूरे भारत के लेवल में कितना क्षेत्रफल है झारखंड का? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा 2.42, ऑप्शन सी 2.42 क्षेत्रफल पूरे भारत के लेवल में झारखंड का है, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड राज्य का सर्वाधिक ठंडा स्थान कौन सा है? जो झारखंड राज्य में सबसे ठंडा स्थान है वह कौन सा स्थान है दोस्तों? तो यह हो जाएगा ऑप्शन डी नेहरहाट सबसे ठंडा जगह है झारखंड का, तो याद रखिएगा option C sorry D correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य का सबसे ऊंचा क्षेत्र कौन सा है? ऊंचा क्षेत्र कौन सा है झारखंड राज्य का? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा पारसनाथ पहाड़ी सबसे ऊंचा क्षेत्र है झारखंड का, ऊंचा जगह है, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड की कौन सी नदी कीकट नाम से प्रसिद्ध है? कीकट नाम दोस्तों नदी कौन सी नदी है जो कीकट नाम से प्रसिद्ध है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा पुनपुन नदी जो कि कीकट नाम से प्रसिद्ध है, तो ऑप्शन डी पुनपुन नदी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से कौन सी नदी झारखंड राज्य की है? कौन सी नदी है इन ऑप्शन में से जो कि झारखंड राज्य की है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। ये उत्तरी कोयल नदी भी है जो कि झारखंड राज्य की है, दामोदर नदी भी झारखंड राज्य की है और स्वर्ण रेखा नदी भी झारखंड राज्य की ही है। तो ऑप्शन ए, बी और सी तीनों सही है, इसलिए उपरोक्त सभी करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा? सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है दोस्तों? तो यह हो जाएगा पाकुड़ जिला, option D correct answer Pakur जिला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले की सर्वाधिक महिला साक्षरता है? कौन से जिले में सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता है दोस्तों? तो यह हो जाएगा option D Ranchi correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस जिले में न्यूनतम महिला साक्षरता है? कौन से जिले में न्यूनतम महिला साक्षरता है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा पाकुड़ जिले में, ऑप्शन सी पाकुड़ जिला करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राज्य में चंडिल जल विद्युत योजना किस नदी पर? दोस्तों जो चंडिल जल विद्युत परियोजना है झारखंड में वह कौन सी नदी पर स्थित है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है, तो याद रखिएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में राजमहल ट्रैप कहाँ स्थित है? राजमहल ट्रैप दोस्तों याद रखिएगा कहाँ पर स्थित है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तरी पूर्व भाग में राजमहल ट्रैप स्थित है, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में सर्वाधिक कौन सा सेल पाया जाता है? सबसे ज़्यादा सेल पाया जाता है झारखंड में, तो कौन सा सेल पाया जाता है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आर्कियन सेल सबसे ज़्यादा झारखंड में पाया जाता है, तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजमहल ट्रैप की औसत ऊंचाई कितनी है? जो राजमहल ट्रैप की है वह ऊंचाई कितनी है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा 400 मिलीमीटर है, तो ऑप्शन डी 400 करेक्ट आंसर हो जाएगा मिलीमीटर। अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में कुल कितने अनुमंडल है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अनुमंडल कितने हैं झारखंड में? तो यह हो जाएगा 45 अनुमंडल है, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा 45। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में धुबिया किसको कहा जाता है? धुबिया कहा जाता है झारखंड में, वह किसको कहा जाता है दोस्तों? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नृत्य को धुबिया कहा जाता है झारखंड में। नृत्य याद रखिएगा, धुबिया कहा जाता है नृत्य को। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड में झंझाइन गीत किस अवसर पर गाया जाता है? झंझाइन गीत झारखंड में कौन से अवसर पर गाया जाता है? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा संतानोत्पत्ति के अवसर पर गाया जाता है, संतानोत्पत्ति के अवसर पर, याद रखिएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में ढाल विद्रोह कब शुरू हुआ था? ढाल विद्रोह कब शुरू हुआ था दोस्तों झारखंड में? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर 1767, यानी 1767 ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में किस जनजाति में श्राद्ध संस्कार को कमावत कहा जाता है? कौन सी जाति में श्राद्ध संस्कार को कमावत कहा जाता है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भूमि जाति में, ऑप्शन बी भूमि जाति करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस जनजाति में संयुक्त परिवार को भाईबंद कहा जाता है? किस जनजाति में दोस्तों भाईबंद कहा जाता है संयुक्त परिवार को? तो यह हो जाएगा ऑप्शन ए गोंड जाति में, गोंड जनजाति में संयुक्त परिवार को भाईबंद कहा जाता है। तो ऑप्शन ए याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है ये। अगला है, झारखंड राज्य में निजी वनों को कब नियंत्रण में लाया गया? निजी वनों को कब नियंत्रण में लाया गया झारखंड राज्य में? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1952 में लाया गया। तो ऑप्शन सी 1952 याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है इस बार के लिए। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में किस लोक नृत्य को जन्मोत्सव आदि अवसरों पर पुरुषों के द्वारा किया जाता है? कौन से गीत दोस्तों, किस लोक नृत्य को? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा पंड पौडिया दोस्तों, पौडिया नृत्य, ऑप्शन बी पौडिया नृत्य करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा दोस्तों आप लोग। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में किस जनजाति की संख्या सबसे ज़्यादा है? कौन सी जनजाति की संख्या झारखंड में सबसे ज़्यादा है? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी संथाल जनजाति सबसे ज़्यादा है झारखंड में, तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, झारखंड में दूसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? झारखंड में दूसरी सबसे बड़ी जनजाति तो यह उरांव जनजाति हो जाएगा, तो ऑप्शन बी उरांव जनजाति दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है और पहली बोली जाए तो संथाल हो जाएगा, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का राजकीय पशु कौन सा है? झारखंड का राजकीय पशु तो हाथी हो जाएगा, ऑप्शन सी हाथी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का राजकीय पक्षी कौन सा है? राजकीय पक्षी कौन सा है दोस्तों? तो यह कोयल हो जाएगा, ऑप्शन ए कोयल झारखंड का राजकीय पक्षी है, याद रखिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? राजकीय पुष्प तो यह हो जाएगा पलाश पुष्प, तो ऑप्शन डी पलाश पुष्प झारखंड का राजकीय पुष्प है, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में बेतला नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? कब हुई थी बेतला नेशनल पार्क की स्थापना झारखंड में? तो यह हो जाएगा 1986 में हुआ था, तो ऑप्शन ए 1986 करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में कितने जिले नए बनाए गए हैं? कितने जिले नए बनाए गए दोस्तों? तो यह छः जिले नए बनाए गए हैं दोस्तों। और दोस्तों याद रखिएगा, जब झारखंड बना था तो कुल 18 जिले थे और झारखंड बनने के बाद कुल अभी तक छः जिले बने हैं, तो टोटल मिलाकर वर्तमान में अभी 24 जिले हैं, याद रखिएगा टोटल। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राज्य के किस जिले में तोप चाची झील है? तोप चाची झील है दोस्तों कौन से जिले में झारखंड के? तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा धनबाद जिले में तोप चाची झील है, याद रखिएगा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड से होकर कितने राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? झारखंड से होकर कितने राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है इस बार के एग्जाम के लिए, तो याद रखिएगा तेरह राष्ट्रीय राजमार्ग झारखंड से होकर गुजरते हैं, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा तेरह। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस जिले में राजमहल फासिल अभ्यारण्य स्थित है? राजमहल फासिल अभ्यारण्य स्थित है झारखंड के कौन से जिले में दोस्तों? तो यह हो जाएगा साहिबगंज जिले में है, तो ऑप्शन डी साहिबगंज जिला करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, झारखंड में महिला साक्षरता का प्रतिशत कितना है? महिला साक्षरता का प्रतिशत है झारखंड में वह कितना है? यह करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 61% महिला साक्षरता है झारखंड में, तो याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड के किस जिले में सबसे कम जनसंख्या, सबसे कम जनसंख्या कौन से जिले में है झारखंड के? तो यह हो जाएगा लोहरदगा में है, तो option C Lohardaga correct answer हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले का सर्वाधिक लिंगानुपात है? सर झारखंड में कौन से जिले में सबसे ज़्यादा लिंग का अनुपात है दोस्तों? तो यह हो जाएगा करेक्ट आंसर पश्चिमी सिंहभूम में है, तो ऑप्शन है पश्चिमी सिंहभूम करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है, झारखंड में कुल कितने प्रखंड है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, प्रखंड है झारखंड में तो 263 प्रखंड है कुल झारखंड में, तो याद रखिएगा एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो जाएंगे, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक जनसंख्या है? कौन से जिले में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है झारखंड में? तो याद रखिएगा यह रांची हो जाएगा, तो ऑप्शन बी रांची। और याद रखिएगा झारखंड का राजधानी भी रांची ही है, तो याद रखिएगा रांची झारखंड की राजधानी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य का सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? झारखंड का दोस्तों जो सबसे ज़्यादा पुरुष साक्षरता वाला जिला है वह हो जाएगा धनबाद, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा धनबाद। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य के किस जिले में शताब्दी स्टेडियम स्थित है? शताब्दी स्टेडियम है वह राज्य के, झारखंड राज्य के कौन से जिले में है? तो यह हो जाएगा रांची जिले में, तो ऑप्शन सी रांची जिला करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी झारखंड के हेडक्वार्टर में है। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? सबसे ऊंचा जलप्रपात झारखंड का, तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा बुढ़ा बांध जलप्रपात, यह झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात प्रपात है, याद रखिएगा आप लोग, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में पहाड़ों की रानी, याद रखिएगा पहाड़ों की रानी के नाम से प्रसिद्ध है, क्या प्रसिद्ध है दोस्तों? तो यह हो जाएगा नेहर हाट प्रसिद्ध है पहाड़ों की रानी के नाम से, तो option B Neharhat correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड की औद्योगिक राजधानी है, झारखंड की दोस्तों जो औद्योगिक राजधानी है वह कौन सी है? तो यह हो जाएगा जमशेदपुर झारखंड की औद्योगिक राजधानी है, तो याद रखिएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में पहला तांबा प्रगलन केंद्र कहाँ पर स्थित है? दोस्तों जो झारखंड का पहला तांबा प्रगलन केंद्र है वह कहाँ पर है? तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी घाटशिला में है, तो option C Ghatshila correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में झूमर गीत किस अवसर पर गाया जाता है? दोस्तों जो झारखंड में झूमर गीत गाया जाता है वह कौन से अवसर पर गाया जाता है? तो यह गाया जाता है ऑप्शन बी पर्व त्योहार के अवसर पर गाया जाता है झूमर गीत, तो याद रखिएगा एग्जाम में पूछ भी सकता है ये। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में दूसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? दूसरी सबसे बड़ी जनजाति झारखंड में तो मैंने पहले बताया उरांव है, तो option B Oraon correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य का पशु कौन सा, राजकीय पशु कौन सा है दोस्तों? तो मैंने पहले बताया, आप लोगों को रिवीजन के लिए फिर बता दे रहा हूँ, हाथी है, ऑप्शन सी हाथी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
इधर कुछ क्वेश्चन है जो कि आप लोगों के रिवीजन के लिए है, तो आप लोग बुरा ना मानिएगा, रिपीट हो चुका है। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड राज्य का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो राजकीय पक्षी तो कोयल है। आप लोगों के रिवीजन के लिए मैं दो दो बार एक क्वेश्चन को डाल दिया हूँ, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? राजकीय पुष्प कौन सा है दोस्तों? तो यह हो जाएगा पलाश पुष्प, झारखंड का राजकीय पुष्प है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में बेतला नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? कब हुई थी दोस्तों बेतला नेशनल पार्क की? तो यह हो जाएगा 1986 में हुआ था। तो ऑप्शन है 1986 करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? राजकीय पुष्प कौन सा है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर आप लोगों को कमेंट करके बताना है। ऑप्शन यहाँ पे शो करे और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।